नमस्कार किसान भाइयों, नमस्कार वेटनरी के स्टूडेंट्स और जो भी मेरे इस यूट्यूब चैनल पर जुड़ा हुआ है तो सभी को मैं नमस्कार करता हूं। तो गाइज़ आज की इस वीडियो में आपके लिए एक नया और इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लेकर आए हैं। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि आजकल गर्मी काफ़ी ज़्यादा है, तो दोस्तों आपके पशु में लू और थनैला रोग के साथ साथ कब्ज की समस्या भी आ सकती है। दोस्तों कब्ज गर्मियों में जो पशु होता है वो खाने में अरुचि दिखाता है, चारा कम खाता है और गर्मियों में पौष्टिक आहार न मिलने के चलते आपके पशु को बदहजमी, कब्ज हो जाती है। दोस्तों आपका पशु जो है ठंडा वातावरण प्रोड्यूस करने के लिए बार-बार अपने मुंह से अपने शरीर को चाटता है। तो दोस्तों शरीर को चाटते समय पशु की लार बाहर आ जाती है और दोस्तों पशु एक दिन में 100 से 150 के बीच लार प्रोड्यूस करता है। दोस्तों जब र्यूमन से लार बाहर आ जाती है तो र्यूमन में इतनी क्षमता नहीं रहती कि वो पशु की जो पाचन क्रिया है, जो चारा खाता है उसको बचा सके। तो जिसके चलते आपका जो पशु है वो पाचन क्रिया नहीं हो पाती, जिसके चलते पशु को बदहजमी हो जाती है। यो पशुओं में कब्ज या अपच होने के क्या-क्या लक्षण आप देख सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो ये है कि आपका पशु खाने में कम रुचि लेगा या आपका पशु चारा खाना बिल्कुल ही ख़त्म कर देगा, आपका पशु चारा नहीं खाएगा, या फिर दोस्तों आपका पशु बिल्कुल सुस्त हो जाएगा और उसके गोबर को आप नोटिस करना कि उसके गोबर में दाने आना स्टार्ट हो जाएंगे। भाइयों पशुओं में अपच या कब्ज बदहजमी का क्या इलाज है? तो दोस्तों हर्बल दवाई या रूचामैक्स एक दवाई आती है, तो आप वन पॉइंट फाइव, एक पॉइंट पाँच ग्राम पशु को दिन में दो बार खिलाएं और दोस्तों इस दवाई को आप दो तीन दिनों तक कंटिन्यू रखें। अगर आपके पशु को लगता है कि पशु चारा खाना स्टार्ट कर रहा है, उसके जो गोबर में दाने वगैरह नहीं आ रहे हैं, आपका पशु बिल्कुल नॉर्मल हो गया है, तो आप इस दवाई को बंद कर सकते हैं या फिर इस दवाई को आप दो और दो तीन दिनों के लिए और कंटिन्यू कर सकते हैं। दोस्तों फिर भी अगर कोई फ़र्क ना पड़ रहा हो तो आप वेटनरी डॉक्टर की सलाह ले सकते हैं।